नमस्कार में अन्शोर आप देख रहे हैं फॉरी न्यूस चैनल उत्तर प्रदेश के वारवन की जलमे साल बाड में समय से पोर अपने दस्तक दे दी है आमोमन हर साल पंद्र गस्त के बाद घागर नदी के तटवर तिलाकों में बाड के स्थिती बनती थी लेकिन यहां अब तक सो से अधिक गाउं में बाड का पानी पहुच चुका है नदी खत्री के निशान को पार कर गई है ऐसे में गाउं के लोग सुरक्षित स्थानों पर पलान करने को मजबूर हो रही है जिले के धिकारी और नेताओ ने बाड पर भावित गाउं का दोरा किया है दिखाती है पूरी कबर विस्तार से नेपाल के पहडों पर बारिश और लगातार पानी छोड़े जाने से नदी का जलस्तर भी तेजी से बढ़ रहा है रामनगर तहसिल खेतर में कौरियन पुर्वा मजरे, तपतेशी पाह, जैन पुर्वा, मलहान पुर्वा, सिसोडा, लहडरा, एमा, हरी नाराइनपुर, गाउबाड के पानी से घिर गए वहें सुरतगंग शेत्र के बलाईपुर, कॉरियन पुर्वा, तपे सीफाहा, सिसॉंडा, मलहन पुर्वा, लहडरा, दुरगापुर, नामेपुर, सिरॉली, हेत्मापुर, कंचनापुर समेट सो से अधिक गाउं के निकट पानी पहुँच गया गाउं में पानी भड़ने से कहीals संपर्ग मार्ग कट गए और किसानों की फस्लों को भाली नुकसान पहुचा है घरों में पानी गुषने से यां कही गाउं के लोगों को सुरक्ष्ट स्थान पर पहुचाएं जा रहा है बाड़ पड़ितों ने बताया कि उनके गाउं में पानी काफी बढ़ चुका है कई लोग गाउं से पलायन कर चुके हैं और अब हम लोग भी सामान लेकर बंधे पर जा रही है अगर ऐसे ही पानी बढ़ता रहा तो पूरा गाउं पानी में डूब जाएगा गाउं के लोग बेहत परिशानी उठाते हैं वही बाड़ परभावित इलाकों का दोरा करने पहुंचे रामनगर विदायक शरद अवस्ती ने बताया कि गाउंड़ परिवार को रहत सामगरी पहुंचाई जा रही है करवाया गया है और बाड़ परिटो की आगे भी हर सम्भव मदद की जाएगी रिपोर्ट पंकज शुकला बारवन की अपने आसपास की छोटी वड़ी खबर देखने के लिए हमारी चैनल M4U न्यूज को लाइक और सब्सक्राइब परना न भूले साथी बेल का इकन दबाई जिससे आपको सभी न्यूस टाइम पर मिले आप अपने सुझाओं हमें कमेंट कर बता सकते हैं